ओम शांति, गुड मॉर्निंग आप सबको। और आज का एक सौ छियासठवें दिन का ईश्वरीय वरदान, इसके पहले के हम वरदान में और विस्तार में चले। आप सब श्रोताओं के लिए ये एक लिंक है जो कि आपको फ्लेक्सिबिलिटी, योगासन, डाइट और साथ साथ सोने की कला, इस सबको सिखाता है। तो आगे बढ़ते हैं। आज के वरदान में परमपिता परमात्मा, या तो हम भगवान को देख करके इनको कॉपी करें या तो हम इंसान को देख करके इनको कॉपी करें, इसके बारे में बहुत विस्तार से बताते हैं और इसमें फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है, उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो चलते हैं आज के वरदान में बाबा क्या कहते हैं देखते हैं। परमपिता परमात्मा कहते हैं फॉलो फादर और सी फादर, फॉलो फादर और सी फादर। परमपिता परमात्मा को देखना है और परमपिता परमात्मा ने जो सबसे पहली रचना करी एडम या ब्रह्मा कहें, केवल उनके नक्शे कदम पर चलना है और उनको ही देखना है और किसी ब्रदर सिस्टर को नहीं देखना है। तो परमात्मा कहते हैं फॉलो फादर और सी फादर के महामंत्र द्वारा, ये महामंत्र है, किस चीज़ का मंत्र है? ताकि हमसे कोई विकार ना हो, ताकि हमारे अंदर कोई अभिमान ना है, ताकि हम कोई गलतियां ना करें। हम देखें तो हमारे अंदर एक संस्कार बैठा हुआ है कि हम औरों को देख करके या तो उनके फ़ैन बन जाते हैं, बहुत ही प्रसन्न हो जाते हैं, प्रभावित हो जाते हैं, किसी के अभाव में आते हैं और किसी के प्रभाव में आते हैं। तो ना अभाव में आना है और ना किसी के प्रभाव में आना है। वो भी एक सेल्फ रिस्पेक्ट को खोना जैसा हो जाता है। हाँ, औरों से अच्छे गुण उठाना वो चीज़ अच्छी है, लेकिन हर एक के अंदर गुण भी है और अवगुण भी हैं। और आज कलयुग चल रहा है, लेकिन हम बच्चों के लिए संगम युग चल रहा है। कलयुग में हम औरों के गुण की जगह अवगुण जल्दी उठाते हैं और संगम युग जो चल रहा है, जो गुप्त युग है, जैसे त्रिवेणी कहा जाता है, नदियों का संगम होता है जहाँ पर, और एक गुप्त नदी निकलती है जिसको कि कहते हैं आपकी सरस्वती, तो वो ज्ञान की नदी। इस समय हमें परमात्मा पिता करके इस संगम युग पर ज्ञान की नदी दे रहे हैं। एक नदी हम हो गए और एक सागर परमात्मा पिता हो गए और एक हो गया ज्ञान की नदी। तो परमात्मा कहते हैं इस समय तुम मुझको देखो, औरों को मत देखो, क्योंकि कलयुग के अंत में हर आत्मा के अंदर अवगुण है, किसी को फॉलो नहीं करना है, किसी से प्रभावित नहीं होना है। तो बाबा कहते हैं विस्तार में चलें, सी फादर फॉलो फादर, इस मंत्र को सदा सामने रखते हुए चढ़ती कला में चलते चलो। चढ़ती कला मतलब कि हमारे अंदर जो क्वालिटीज़ हैं, जो गुप्त क्वालिटीज़ हैं और हमारे अंदर जो गुण हैं जो छुपे हुए हैं, या हमने गुणों की जगह अवगुण जो अपने अंदर अपना लिए हैं, वो अवगुण हटते जाएंगे और कलाएं आती जाएंगी, तो हम चढ़ती कला में चलते जाएंगे। चढ़ना मतलब कि जैसे कि आप सीढ़ी चढ़ रहे हैं। तो कभी भी आत्माओं को नहीं देखना, क्योंकि आत्माएं सब पुरुषार्थी हैं। सारी आत्माएं पुरुषार्थ कर रही हैं, मतलब मेहनत कर रही हैं। क्या कर रही मेहनत? परमपिता परमात्मा से मेडिटेशन करके अपने अंदर के जो कई जन्मों के पाप हैं वो भस्म करने के लिए। परमात्मा कहते हैं कि हमने आज संसार में, जगत में मनुष्य आत्माओं को गुरु बनाया के रखा हुआ है।
हम सोचते हैं कि जो भी गुरु हैं, जो भी गोसाई हैं, वो हमें मुक्ति देंगे, लेकिन परमात्मा कहते हैं कि उनके पास में तो सारी दुनिया का ज्ञान भी नहीं है, उनके पास में तो अपने पुनर्जन्मों का भी ज्ञान नहीं है, और कई आत्माओं के पास में तो ये भी नहीं पता कि समय कितना बाकी है। तो वो खुद को मुक्त करें कि आपको मुक्त करें। तो सच्चा गुरु या सतगुरु कौन है? वो स्वयं परमपिता परमात्मा ही है। और कोई अपने आप को गुरु नहीं कह सकता, क्योंकि गुरु वो होता है जो कि मुक्ति में साथ में लेके जाता है। जितने भी गुरु गोसाई हैं आज, वो तो शरीरधारी आत्माएं हैं, आप जैसे मेरे जैसे, लेकिन हाँ उनके अंदर गुण हो सकते हैं, शक्तियां हो सकती हैं, लेकिन वो जब शरीर छोड़ के जाते हैं तो हमें साथ में लेके नहीं जाते। तो गुरु वो होता है जो गाइड करता है कहाँ, नर्क से सीधा परम धाम, मुक्ति धाम ले जाने के लिए। तो वो तो केवल परमपिता परमात्मा ही धरती पर आकर कर सकते हैं, और वो सत्य गुरु, तभी उनको सत्य कहते हैं, गॉड इज ट्रुथ. तो सत्य गुरु वही हो सकता है। परमात्मा कहते हैं कभी भी आत्माओं को नहीं देखना, क्योंकि आत्माएं सब पुरुषार्थी हैं, मेहनत कर रही हैं मुक्ति में जाने का और पवित्र बनने का। पुरुषार्थी में अच्छाई भी होती और कुछ कमी भी होती है, है ना। कमी तो हर किसी के अंदर है, अवगुण को कमी कहा जाएगा, विकारों को कमी कहा जाएगा। और जो हमारे अंदर गुण हैं, हमारे अंदर जो शक्तियां हैं, उनको परमात्मा कहते हैं वो अच्छाइयां हैं हमारे अंदर। संपन्न नहीं, आत्माएं अभी कलयुग में संपन्न नहीं हैं। तो ये नहीं कि किसी के अंदर बहुत अच्छी कला है, जैसे कि आज की दुनिया में किसी को देखते हैं, जैसे किसी के भी हम फैन बन जाते हैं, उनको देख करके बहुत ही आकर्षित हो जाते हैं, लेकिन जैसे हम उनके पास में पहुंचते हैं, उनको समझते हैं, उनके साथ में रहना शुरू करते हैं या पहचानना शुरू करते हैं, देखते हैं अरे इनके अंदर तो ये ये गलती गलतियां हैं, कमियां हैं। तो आजकल परमात्मा कहते हैं कि उनको मत देखो, किसी को भी देख करके प्रभावित नहीं हो और उनके प्रभाव में आकर के फिर आप अपने आप को उनके जैसा नहीं बनाना। आपको अपने आप को परमपिता परमात्मा जो सबसे बड़ा हीरो है, आइडल है सारी दुनिया के लिए, उनको कॉपी करो। बात यह है कि उनको हम मानते तो हैं, लेकिन बहुत सारी आत्मा उनको जानते नहीं है, जो कि हम ब्रह्मा कुमारी उसमें आके सीखते हैं कि परमात्मा को मानना ही नहीं लेकिन उनको जानना भी बहुत ज़रूरी है। फिर बाबा कहते हैं इसलिए फॉलो फादर ना कि ब्रदर सिस्टर। तो परमात्मा के हम सब बच्चे हुए, हम सब आपस में ब्रदर्स एंड सिस्टर हुए। कहते हैं ना हिंदी चीनी भाई भाई, लेकिन सारी दुनिया ही हमारे के हैं भाई भाई हैं, सारे के सारे धरती पर सारे धर्म की आत्माएं सबके सब हमारे भाई बहन हैं। फिर परमात्मा कहते हैं तो जैसे फादर एक रस है, ऐसे फॉलो करने वाले एक रस स्वतः हो जाएंगे। परमात्मा पिता में कभी भी संशय नहीं आता, डाउट नहीं आता। परमात्मा पिता में कभी भी किसी के बारे में नकारात्मक, किसी के बारे में बुराई देखना, ये सब कुछ नहीं आता। परमात्मा हमेशा एकाग्र बुद्धि, मन बुद्धि से एकाग्र है, तभी तो उनकी पूजा करी जाती है। सिर्फ इसलिए नहीं कि वो हमें मुक्ति देते हैं, कि, लेकिन वो मुक्ति देते कैसे हैं, वो हमें एकाग्रता में लाते हैं। हम जब फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं अपनी लाइफ में, जब हम इधर उधर भटकना शुरू करते हैं, गलत जगहों में जाना शुरू करते हैं, गलत कर्म करना शुरू कर देते हैं, गलत संगत रखते हैं, तभी परमात्मा पिता हमें आकर के उन संगतों से मुक्त करते हैं, गलत जगहों से मुक्त करते हैं, गलत कर्मों के जंजाल से मुक्त करते हैं। तो परमात्मा में कितनी शक्ति होगी, कितनी एकाग्र बुद्धि होगी, क्योंकि कोई एकाग्र बुद्धि वाला ही किसी और को बना सकता है एकाग्र। तो परमात्मा कहते हैं फॉलो करने वाले एक रस स्वतः हो जाते हैं। एक रस रहना है तो मेडिटेशन में परमात्मा कौन है, सिर्फ मानना नहीं। भक्ति में हम परमात्मा को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, उनके गुणगान गाते हैं, लेकिन जानना और मानना दोनों में बहुत अंतर है। आप साइंस को मान सकते हैं लेकिन जान नहीं सकते, ये भी हो सकता है। या तो आप साइंस को मानते भी हैं या आप जानते भी हैं, ये भी हो सकता है। तो दोनों में फायदा है ना, जानना मानना, मानना और जानना। तो आज का ये ईश्वरीय वरदान क्या है, परमात्मा कहाँ रहते हैं, कैसे दिखते हैं, उनका नाम क्या है, सीखने के लिए आप ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में आइएगा और वहाँ पर बिल्कुल निःशुल्क आपको सब कुछ समझाया जाएगा। तो आज का ये ईश्वरीय वरदान, आपका दिन सफल हो, स्वस्थ हो, आप सुखी रहें। ओम शांति।